दोस्तों, मैंने अपने YouTube channel पे एक पोल क्रिएट किया था जिसमें मैं एक क्वेश्चन किया था कि क्या आप लोग ऑटोडेस्क स्केचबुक में परफेक्ट एडिटिंग कर पाते हो। तो उस पर तकरीबन 2000 वोट्स मिले और उसमें से 41% वोट्स ऐसे मिले जिन लोगों को परफेक्ट एडिटिंग ऑटोडेस्क स्केचबुक में नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, मैं उन लोगों के लिए एक ऐसा एप्लीकेशन लाया हूँ जिस एप्लीकेशन के हेल्प से आप लोग अपने फ़ोटो को काफ़ी हद तक एडिट कर सकते हो एंड अपने स्किन को काफ़ी बढ़िया बना सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूँ एयर ब्रश का। इस एप्लीकेशन से मैंने इस तरह का फोटो एडिटिंग किया है जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल पे इस तरह का एडिटिंग वीडियो मिलती रहती है। एंड दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे ब्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल कुमार शर्मा, आप देख रहे हैं rkps photo editing. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे और इस फोटो को आप लोग देख सकते हैं। इस फोटो को ना मैंने बिल्कुल लो लाइट में क्लिक किया था और जब मैंने इस फोटो को बनाया तो फोटो कुछ इस तरीका से बन के आया जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इस फोटो को ना मैंने एयर ब्रश एप्लीकेशन के हेल्प से बनाया है। और दोस्तों आप लोग से एक चीज़ का रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को फुल देखिएगा। अगर आप बीच में इस वीडियो को स्किप कर दीजिएगा तो आप लोग बहुत कुछ मिस कर जाइएगा, क्योंकि हम इस वीडियो में एक अलग ही एप्लीकेशन लाए हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इस फोटो को ना ओपन करेंगे लाइटरूम मोबाइल के अंदर, ठीक है। लाइटरूम हम इसलिए ओपन कर रहे हैं क्योंकि हमें लाइट देना है, थोड़ा सा अपने बैकग्राउंड को और ज़्यादा ग्रीन करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको लाइटरूम मोबाइल के अंदर भेज लेंगे और आप लोग वीडियो पर बने रहिए, वीडियो में बहुत कुछ आपको जानकारी मिलने वाली है, ठीक है। तो ये जो मैंने फ़ोटो को ना यहाँ पे इनपुट हो चुका है लाइटरूम के अंदर, यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हैं ये इनपुट हो गया। और उसके बाद हम इस फोटो में थोड़ा सा लाइट देने वाले हैं और लाइट दे करके हम इस फोटो को काफ़ी हद तक बनाएंगे, वो भी एयर ब्रश में, ठीक है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे लाइट वाले ऑप्शन पे जाएंगे, सॉरी पहले एक कलर यहाँ पे जाएंगे लाइट वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे ना हम शेडो को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे बाकी आपको कुछ नहीं छेड़ना है, ठीक है, शेडो को ही आपको बढ़ा लेना है। और नीचे जो ब्लैक्स लिखा है ना, इसमें लाइट हमें देना है, तो थोड़ा सा हम इसको आगे की ओर बढ़ा लेंगे, ठीक है। और एक्सपोजर को भी थोड़ा सा हमें बढ़ाना है, ठीक है, कंट्रास्ट को भी थोड़ा सा हम बढ़ा लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे जाएंगे और मिक्स टूल पे चले जाएंगे और यहाँ पे ना ग्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके इसके सेचुरेशन को बिल्कुल से ज़्यादा हम कर लेंगे हंड्रेड, और थोड़ा सा इसको हम घटा लेंगे। और फिर से येलो वाले ऑप्शन पे जाएंगे और सेचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, इसको भी ह्यू को भी थोड़ा सा हम बढ़ाएंगे। ज़्यादा अगर बढ़ाते हैं ना तो मेरे फेस पे आ जाएगा लाइट, जो कि बिल्कुल बेकार लगेगा। इस तरीके से बढ़ाने के बाद हम चले जाएंगे ऑरेंज वाले ऑप्शन पे। ये जो होता है ना ऑप्शन, ये हमारे फेस के लिए बहुत ही मतलब बढ़िया टूल है, इससे हम अपने फेस को गोरा करते हैं, ठीक है। तो इसके सेचुरेशन को हम कम कर लेते हैं पहले, उसके बाद हम यहाँ पे लुमिनेंस को बढ़ाते हैं तो मेरा फेस जो है यहाँ से गोरा हो जाता है इस तरीके से, ठीक है। तो ऐसे ही आपको मैनेज कर लेना है अपने अपने अकॉर्डिंग, बढ़िया से इसको बना लीजिएगा। आपको अगर ज़्यादा गोरा करना है तो ज़्यादा आप सेचुरेशन को बढ़ाइएगा, लुमिनेंस को, तो यहाँ से आपका फ़ोटो ज़्यादा गोरा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से डन कर लेंगे। सॉरी यहाँ पे हम अपने कलर भी टी शर्ट का चेंज करने वाले हैं, तो यहाँ पे सेचुरेशन को ना बढ़ा लेंगे, ठीक है, ज़्यादा कर लेंगे और इसको थोड़ा सा हम कम कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे ना लुमिनेंस को हम बढ़ाएंगे ना तो यहाँ पे एक लाइट मिल जाएगा मेरे टी शर्ट पे, ठीक है। तो इस तरीके से हम बढ़ा लेंगे, उसके बाद यहाँ से कर लेंगे डन। डन करने के बाद आपको इफेक्ट में जाना है और यहाँ पे क्लियरिटी में ना क्लियरिटी को आपको बढ़ाना है, ठीक है। क्लियरिटी बेस्ट ऑप्शन होता है अपने फ़ोटो को क्लियरिटी देने के लिए।
तो इस तरीके से हम बढ़ा लेंगे और यहाँ पे टेक्सचर को भी थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं, ओके। और यहाँ पे जो लिखा है ना डी एच, इसको भी थोड़ा सा हम बढ़ाएंगे, जिससे मेरे फ़ोटो में ना एक अलग सा ही लुक आ जाएगा। और मेरा फ़ोटो ना बिल्कुल बढ़िया सा बन चुका है। अब इस फोटो को ना हम डायरेक्टली शेयर करेंगे एयर ब्रश एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। ये ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर सिंपली मिल जाएगा, तो सिंपली आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर लेना। मैं इसका लोगो दिखा दे रहा हूँ कि इसका लोगो कैसा होता है। तो यहाँ से शेयर टू पे हम क्लिक करेंगे और ये कुछ ऐसा प्रोसेसिंग करेगा। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा एयर ब्रश का, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है एयर ब्रश, ठीक है। इसी तरह का इसका लोगो होता है। अगर आपको प्ले स्टोर पर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आप गूगल पे भी इसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे भी मिल जाएगा सिंपली, कोई दिक्कत नहीं है। तो सिर्फ आप प्ले स्टोर पर ही देखिए इसका लोगो ऐसे ही होता है। उसके बाद ओपन करने के बाद ये मेरा फोटो देख सकते हैं एयर ब्रश के अंदर ओपन हो चुका है। इसका टूल ना कुछ इस तरीक़ा से होता है, ठीक है। ये सब बहुत सारे इसमें टूल्स हैं। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं ना, अपने स्किन पे ना थोड़ा सा लाइट देने वाले हैं। सबसे पहला मेरा काम होगा स्किन पे लाइट देना, ठीक है। तो यहाँ पे हम जाएंगे, इधर साइड में हम करेंगे, सबसे लास्ट में ऊपर जो ऑप्शन है ना, इसमें सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आता है स्किन टोन का, ठीक है। इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम क्या करेंगे, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप चाहें तो ब्रश करके भी इस तरह लाइट दे सकते हैं। अगर ऑटोमेटिक आप चाहें तो साइड में एक ऑप्शन आता है ऑटो का, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपका आपके फेस पर ना ऑटोमेटिक सा यहाँ पे लाइट मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से बढ़ा सकते हैं, यहाँ से कम भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा टूल दिया है जिससे ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। और उसके बाद हम यहाँ से कर लेंगे राइट। देन उसके बाद हम क्या करेंगे ना, अपने स्किन पे जितना भी पिंपल्स है उसको हम रिमूव करने वाले हैं। हालांकि इस फोटो में तो पिंपल्स नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन हम इस चीज़ को रिमूव करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है ना, यहाँ पे एक टूल मिल जाता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे I can लिखा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से जूम कर लेना है। यहाँ पे जाना, इस पर आपको एक बार इस तरह से टैप कर देना है, तो ये रिमूव हो जाएगा बहुत ही ईजी तरीका से। जैसे आप फोटोशॉप में रिमूव होता है ना, सेम यही चीज़ है, यहाँ पे आप इसको रिमूव कर सकते हैं। जो भी आपके अगर फेस पे पिंपल्स हो तो यहाँ से आप क्या करेंगे, इस तरीक़ा से इसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा टूल है, इसका यूज आप लोग कर सकते हैं अपने फेस के पिंपल्स को रिमूव करने में, ओके। और यहाँ से हम कर लेंगे राइट। राइट करने के बाद अब आपका मेन जो काम है ना वो है स्किन को स्मूथ करना, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है स्किन स्मूथ करना। तो सिंपली आपको यहाँ पे स्मूथ पे क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पे अगर आप प्रीसेट्स देना चाहते हैं, आप अपने मैनुअली हाथ से स्मूथ नहीं करना चाहते हैं, तो सिंपली आपको साइड में एक प्रीसेट्स मिल जाएगा ऑप्शन, और इसमें ये तीनों प्रीसेट्स से आपका फेस देख सकते हैं काफ़ी हद तक यहाँ से स्मूथ हो जाएगा। आपको मैनुअली स्मूथ करने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आप मैनुअली स्मूथ करना चाहते हैं तो आपको हटा देना है और यहाँ से जो स्मूथर नाम का जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है और इस तरीके से अपने फ़ोटो को जूम करना है। और यहाँ पे आपको ऑटोडेस्क में जो प्रॉब्लम आती थी ना कि आपका फेस ख़राब हो जाता था, अगर वो बिगनर्स बिगनर्स लोग हैं तो वो नहीं हो पाता था, लेकिन इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप इस तरीक़ा से स्मूथ कर सकते हैं। देख सकते हैं आपका फेस कितना बढ़िया यहाँ पे स्मूथ हो रहा है। तो इसको आप लोग इस तरह से अप्लाई करके अपने फेस को ना बहुत ही हद तक यहाँ से स्मूथ कर सकते हैं।
तो इस तरीक़ा से ये टूल का यूज आप करके अपने फेस को स्मूथ कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया ऐसे स्किन जो है आपका स्मूथ हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको बहुत ही आराम आराम से अपने ब्रश के साइज को ना, यहाँ से थोड़ा सा साइज जो है ना, इसको साइज को आप इस तरह छोटा कर लेना और छोटा करना फिर से बड़ा भी कर सकते हो, बड़ा भी करके आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरीक़ा से आप अपने फेस को काफ़ी हद तक यहाँ से स्मूथ कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है, बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, इसमें सारा फीचर्स दिया गया है। आप लोग इसको डाउनलोड करें, इसमें जा कर के आप लोग अपने फ़ोटो को एडिट करें, काफ़ी अच्छा आपका फ़ोटो यहाँ से एडिट होने वाला है, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप स्मूथ कर लेना अपने फेस को। मैनुअली मैं आपको बता दिया है सब सेटिंग, यहीं पे जा कर के आप अपने स्किन को काफ़ी बढ़िया यहाँ से स्मूथ कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो स्किन पे जो टेक्सचर वगैरह होता है ना, जो शार्पन वगैरह, वो भी चीज़ इसमें दिया है और बहुत ही अच्छा तरीका से उसका यूज़ करके आप अपने फेस पे ना शार्पन वगैरह सब चीज़ दे सकते हो। तो इसमें हालांकि बहुत सारा टूल है, ठीक है। इसको मैं फटाफट से स्मूथ कर ले रहा हूँ थोड़ा सा मैं। तो इस तरीक़ा से आपको अपने स्किन को कर लेना है स्मूथ, ठीक है। बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये एप्लीकेशन, आप लोग भी इसको डाउनलोड करें और इस पे आप लोग ट्राई करें, ठीक है। अगर आप लोग इसमें स्मूथ करना सीख गए ना तो आप लोग ऑटोडेस्क में बिल्कुल बढ़िया से स्मूथ कर सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक्चुअली होता क्या है ना कि ऑटोडेस्क में एक प्रॉब्लम आती है हर एक बिगनर्स, बिगनर्स के लिए कि अब ब्रश को चलाना बढ़िया से नहीं आता है, जिसकी वजह से फेस ख़राब होता है। लेकिन इसमें ऐसा कोई दिक्कत ही नहीं है, आपको अगर ब्रश थोड़ा इधर उधर भी चलता है तो ये मैनेज कर लेता है काफ़ी हद तक और आपके फेस को काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे बिल्कुल रियलिस्टिक जैसा स्मूथ कर देगा। आपको लगेगा भी नहीं कि आपका फेस जो है स्मूथ हुआ है। तो ये थोड़ा सा आपको टाइम देना होगा, टाइम दे करके आप स्मूथ कीजिएगा तो काफ़ी बढ़िया यहाँ से स्मूथ भी होगा। तो यहाँ पे हम इसको फटाफट से जैसे भी मैंने स्मूथ कर लिया है, उसके बाद हम यहाँ से राइट करेंगे। राइट करने के बाद गाइज यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने फे-, फेस पे ना एक टेक्सचर देने वाले हैं, क्लियरिटी देने वाले हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे मैं आपको एक और, अ, चीज़ बता दे रहा हूँ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप अपने, अपने बैकग्राउंड को एक क्लिक में ब्लर करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा टूल पे, और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है वोके इफेक्ट का, ठीक है। इस पर आपको लोग क्लिक कीजिएगा ना तो आपका पीछे का बैकग्राउंड ऑटोमेटिक ब्लर हो जाएगा, ठीक है। हालांकि इसमें उतना बढ़िया नहीं हो रहा है क्योंकि इसका बाल यहाँ पे जो बाल निकला हुआ था ना, इसके वजह से फोटो अच्छा नहीं लग रहा है। तो अगर आप लोग ब्लर करना चाहते हैं तो ये क्लिक में यहाँ से जो सिंपल सा फोटो होता है उसका बैकग्राउंड जो है ब्लर हो जाएगा। आप लोग ट्राई करके देखना। और इसमें आप टूल में जाइएगा ना, यहाँ पे हम टेक्सचर देने वाले हैं तो सिंपली यहाँ पे इन्हेंस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। ये बहुत ही बढ़िया टूल है, इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो इसमें बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा जिससे आप अपने फेस को काफ़ी अच्छा बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से आप चाहे तो कंट्रास्ट भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से कंट्रास्ट आपका बढ़ जाएगा, लेकिन हम कंट्रास्ट नहीं बढ़ाने वाले, इसको छोड़ देंगे। आप शार्पन बढ़ाने वाले हैं तो सिंपली देखिए यहाँ पे एक, अ, शार्पन भी आपको मिल जाएगा, जो कि आप लोग फोटो का जूम करते हैं तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक शार्पन वाला इफेक्ट मिल रहा है जो कि मेरे फेस को काफ़ी नेचुरली बना देगा। तो इस तरीके से हम 50 के आसपास रख लेंगे शार्पन को।
और यहाँ पे जो सैचुरेशन है, आप चाहे तो सैचुरेशन भी इस तरीके से बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे हाईलाइट्स को भी आप मैनेज कर सकते हैं, सब फीचर्स दिया गया है इसमें ऑलरेडी, आप इसको यूज कीजिए। देखिए शैडो भी आप बढ़ा सकते हैं, ब्राइटनेस भी दिया है और यहाँ पे टेम्परेचर का भी ऑप्शन दिया है, यहाँ पे फेड का भी ऑप्शन दिया है। आप इससे क्या अपने फेस को और ज़्यादा यहाँ से बना सकते हैं। ग्रेन वाला भी इफेक्ट दिया है, आप इसमें अपने अपने फेस में ना ग्रेन इफेक्ट दे सकते हैं, दाना दाना से जो दिखता है ना वो चीज़ें आप दे सकते हैं, ठीक है। इसको हम राइट करेंगे, राइट करने के बाद यहाँ से हम कर लेंगे राइट, ठीक है। और इस तरीके से अपने फेस को हम बनाएंगे, थोड़ा सा आपको समय देना होगा तब जा कर के आपका फेस काफ़ी बढ़िया बनेगा, ठीक है। तो ये सारा फीचर्स है, आप इसको अप्लाई कीजिए, देखिए काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है जिसे आप अपने फ़ोटो को अच्छा से बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों हम इस फोटो को सेव करने वाले हैं, तो सेव करने के लिए आपको एक ऊपर ऑप्शन आ जाता है डाउनलोड का, यहाँ पे जो कॉर्नर पे ऑप्शन दिख रहा है ना, ये होता है सेव का ऑप्शन। यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा, सिंपली आपका फोटो ना यहाँ से सेव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो फ्रेंड्स मेरा फोटो जो है सेव हो चुका है, लेकिन आप लोग सोच रहे हो इतना ज़्यादा फेस जो है गोरा नहीं है, तो आप लोग लाइटरूम में जाओ और लाइटरूम में फेस को कैसे गोरा करते हैं इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, उसको देख करके आप अपने फेस को और ज़्यादा गोरा कर सकते हो और यहाँ पे अपने लिप्स को भी यहाँ पे पेंट कर सकते हो। तो ये चीज़ मैंने नहीं बताया क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है। आप लोग मैं सारी वीडियोज़ में बताता हूँ फेस को कैसे गोरा करते हैं, वहाँ से आप लोग इसको गोरा और ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं अगले न्यू फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।